नमस्ते साथियों, आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। मैं अभिनव सरोवा, व्याख्याता हिंदी साहित्य। आज हम कक्षा ग्यारह की विषय हिंदी अनिवार्य की जो दैनिक डायरी है उस पर बात करेंगे। इकाई और मासिक पाठ योजना पर बात करने के लिए आपके सामने उपस्थित हैं। कक्षा ग्यारह है, विषय हिंदी अनिवार्य, सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस और माहवार कार्य और शिक्षण दिवसों का लेखा जोखा कुछ इस प्रकार से है। आप अपनी डायरी में इसे नोट कर सकते हैं। एक बार वीडियो को रोक लें, ऊपर के कॉलम देख लेते हैं एक बार। जैसे ऊपर के कॉलम में लिखा है कुल दिवस, उसके बाद में कार्य दिवस, रविवार या अवकाश, नो वर्क डे, परीक्षा या टेस्ट या परीक्षा पूर्व तैयारी अवकाश और शिक्षण दिवस। जिससे हम जुलाई महीने की बात करें, एक महीने की बात करेंगे, जुलाई में इकतीस दिन है, उसमें से कार्य दिवस हैं पच्चीस, पाँच उसमें रविवार है और एक अवकाश आ गया, तो कुल मिलाकर छः माइनस कर देते हैं, तो इकतीस में से छः माइनस किए पच्चीस। अब चार उसमें से नो वर्क डे हैं, टेस्ट और परीक्षा होनी नहीं है, परीक्षा पूर्व तैयारी अवकाश होना नहीं है, तो इन पच्चीस में से ये चार कम करते हैं तो इक्कीस शिक्षण दिवस हमारे पल्ले पड़ते हैं। आप यहाँ पर इसको रोक कर वीडियो को आराम से अपनी डायरी में इनको नोट कर सकते हैं। आगे चलते हैं, यहाँ देखते हैं कि इस प्रकार, या एक बार थोड़ा सा ये देख लेते हैं, कुल मिलाकर तीन सौ पाँच दिवस होते हैं दस महीनों के, उनमें से दो सौ इक्कीस कार्य दिवस हैं, चौरासी छुट्टियाँ हो गई और बत्तीस इसमें से नो वर्क डे के हैं, अड़तीस दिवस इसमें परीक्षा और हम कहें कि अर्धवार्षिक परीक्षा तक के ही जोड़े हैं हमने, परीक्षा और आ, हम कहें दो टेस्ट, तीन टेस्ट, और उसमें से ये जो परीक्षा पूर्व तैयारी अवकाश है, वार्षिक परीक्षा से पहले के दो दिवस और एक दिवस वहाँ वाला, कुल मिलाकर एक सौ अड़तालीस दिवस आते हैं। आप इस चौरासी को इस एक सौ अड़तालीस में जोड़ेंगे तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं ये चीज़ें हमें प्राप्त हो जाएंगी। आगे चलते हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि जुलाई दो हज़ार तेईस से अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक के दस महीनों में हमें कुल तीन सौ पाँच दिन मिलते हैं। इनमें से दो सौ इक्कीस दिन ही कार्य दिवस के रूप में मिलेंगे। उनमें बत्तीस दिन बस्ता मुक्त शनिवार के, अड़तीस दिन टेस्ट और परीक्षाओं के, तीन दिन परीक्षा पूर्व तैयारी अवकाश के, तो तिहत्तर दिन कम हो जाने के बाद एक सौ अड़तालीस दिन ही शेष रहते हैं। उसमें से भी दो जिला कलेक्टर की तरफ से, दो संस्था प्रधान की तरफ से, दो जिला स्तरीय शिक्षक सम्मेलन, दो राज्य स्तरीय शिक्षक सम्मेलन के अवकाशों को कम कर दिए जाने के बाद एक सौ अड़तालीस माइनस आठ बराबर एक सौ चालीस दिन ही शेष रहते हैं। अतः हम अपनी शिक्षण योजना को इन्हीं एक सौ चालीस दिन के लिए आनुपातिक रूप से तैयार करेंगे। यहाँ पर कॉलम ये अधिक पाठ्यक्रम अंक भार और अनुमानित कालांश रखे हैं। जैसे अपठित बोध का अंक भार बारह है, अनुमानित कालांश बारह है। रचनात्मक और व्यवहारिक लेखन से पच्चीस अंक के प्रश्न होंगे, सैंतीस कालांश रखे हैं। व्यावहारिक व्याकरण से आठ अंक के प्रश्न होंगे जिनके लिए ग्यारह कालांश हैं। आरोह के लिए 20 प्लस 20 अर्थात 40 नंबर के प्रश्न होंगे, उसके लिए 60 कार्य दिवस रखे हैं और वितान से 15 नंबर के प्रश्न होंगे जहाँ पर 20 कार्य दिवस रखे हैं। ये हमारी डायरी का जो पृष्ठ है, योजना डायरी का, उसके कॉलम इस प्रकार से हैं, जैसे माह है, अध्यापन इकाई या उप इकाई विवरण, उद्देश्य या अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन, अपेक्षित कालांश, सहायक सामग्री व संदर्भ पुस्तक या पुस्तकें। यहाँ देखते हैं, जुलाई में प्रेमचंद का नमक का दरोगा, इसमें कर्तव्य निष्ठा, ईमानदारी, धैर्य, बुद्धि, विवेक को पहचान सकेंगे, ईमानदारी और सत्य निष्ठा पर गर्व कर सकेंगे। जैसे केस हारने के बाद वंशीधर ने किया था, भ्रष्ट आचरण से दूरी बना सकेंगे और ईमानदारी का मोल पहचान सकेंगे। कार्य दिवस इसके लिए कालांश रखें चार पाठ्य पुस्तक के पुराने प्रश्न और मानसरोवर इसमें पढ़ाई सहायक सामग्री के रूप में या संदर्भ पुस्तक के रूप में काम में ली जा सकती है। जुलाई में ही कृष्णा सोबती का मियाँ नसीरुद्दीन, इसमें नानबाई के कार्यों को जान सकेंगे, अपने परिवेश के कारीगरों के कार्यों की बारीकी जानने की उत्सुकता पैदा कर सकेंगे और स्वयं के संस्मरण लिख सकेंगे। चार कालांश पाठ्य पुस्तक व नो बैक डे की गतिविधियों को हम इसमें शामिल कर सकते हैं। नो बैक डे की गतिविधियाँ हैं वो यहाँ के स्थानीय जो कारीगर होते हैं उनके कार्यों को हम शामिल कर सकते हैं। और मित्रों मरजानी, ए लड़की यारों के यार, ये हमारे पास उपलब्ध है पुस्तकें, आपके पास नहीं हो तो आप रहने भी देवें, यदि हैं तो लिख सकते हैं। जुलाई में ही कबीर का हम तो एक एक करी जाना और संतो देखते जग बोरना, यहाँ पर कबीर की प्रासंगिकता को समझ सकेंगे, ईश्वर की सर्वव्यापकता को समझ सकेंगे, समाज में व्याप्त आडंबरों और कुरीतियों की पहचान कर सकेंगे। यहाँ पर यूट्यूब और शबनम वीरमानी और प्रहलाद टिप्पणिया जी के भजन काम में लेंगे। बीजक, सॉरी ये बीजक है भाई, बीजक, कबीर ग्रंथावली और कबीर का समाजशास्त्र नामक पुस्तकें काम में आएंगी। जुलाई में मीरा, मेरे तो गिरधर गोपाल और दूसरा पग घुंघरू बांध मीरा नाची, यहाँ पर मीरा के व्यक्तित्व व कृतित्व से परिचित होंगे, भगवान और भक्त की अनन्यता को जान सकेंगे, प्रेम के महत्व को समझेंगे। तीन कालांश है मीरा ग्रंथावली और मीरा मुक्तावली सहायक या संदर्भ पुस्तक। जुलाई में सत्यजीत राय का अप्पू के साथ ढाई साल, यहाँ लेखक का जीवन परिचय, फिल्म निर्माण प्रक्रिया में आने वाली समस्याओं को जान सकेंगे, तब और अब में अंतर कर सकेंगे, फिल्मी दुनिया में सत्यजीत राय के योगदान को रेखांकित कर सकेंगे। पाठ्य पुस्तक के प्रश्न पत्र हैं तथा नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा अर्थात एनएसडी का यूट्यूब चैनल है उस पर और इनसे संबंधित एक डॉक्यूमेंट्री है सत्यजीत राय से, वो दिखाई जा सकती है। जुलाई और अगस्त में मिलाकर बालमुकुंद गुप्त का विदाई संभाषण, जिसमें लेखक के जीवन और रचना परिचय से रूबरू होंगे, तत्कालीन लेखन परंपरा, भाषा और व्यंग्य शैली को जान सकेंगे, वायसराय कर्जन के तानाशाही रवैये और भारतीय जनता की लाचारी और निरीहता के विषय में जान सकेंगे। चार कालांश पाठ्य पुस्तक सहायक सामग्री और अपनी माटी ई पत्रिका में प्रकाशित आलेख जो है वह बालमुकुंद गुप्त के रूप में हम काम में ले सकते हैं।
कुमार गंधर्व अगस्त में वितान से आया है ये पाठ, भारतीय गायिकाओं में बेजोड़ लता मंगेशकर। यहाँ फ़िल्म गायिका लता मंगेशकर के जीवन और गायन शैली से परिचित हो सकेंगे और पाठ्य पुस्तक के साथ साथ लता मंगेशकर के गाने यूट्यूब पर ये सहायक सामग्री हो सकती है। अगस्त में अनुपम मिश्र के द्वारा लिखित राजस्थान की रजत बूंदें पढ़ेंगे। इसमें पश्चिमी राजस्थान के विशेष संदर्भ में जल संकट व जल संरक्षण की अवधारणा और विधियों को जान सकेंगे, जल के अपव्यय को समझकर उस पर नियंत्रण कर सकेंगे। छह कालांश हैं पाठ्य पुस्तक और जल संरक्षण से संबंधित लघु फ़िल्म यहाँ पर सहायक सामग्री बन सकती है। अगस्त में भवानी प्रसाद मिश्र का पाठ घर की याद कविता पढ़ेंगे। यहाँ आम आदमी के मन में व्याप्त घर की अवधारणा, उसकी सार्थकता और महत्व को जान सकेंगे तथा स्वतंत्रता सेनानियों के घर विस्थापन की पीड़ा को समझ सकेंगे। चार कालांश हैं, यूट्यूब चैनल और पाठ्य पुस्तक सहायक सामग्री। अगस्त में त्रिलोचन की चंपा काले काले अक्षर नहीं चिन्हती। यहाँ शिक्षा प्रणाली के अंतर विरोधों को समझ सकेंगे, पलायन की पीड़ा को अनुभूत कर सकेंगे, वह चंपा के बहाने गलत की मुखालफत करना सीखेंगे। तीन कालांश हैं, पाठ्य पुस्तक सहायक सामग्री। सितंबर में ही दुष्यंत कुमार की गज़ल पढ़ेंगे। इसमें समाज और राजनीति में जो चल रहा है उसे खारिज करने और विकल्प तलाश करने की काबिलियत हासिल कर सकेंगे। तीन कालांश पाठ्य पुस्तक और यूट्यूब चैनल और शाये में धूप जिससे ये गज़ल ली गई है वह मूल पुस्तक संदर्भ बुक के रूप में काम में आ सकती है। सितंबर में अक्क महादेवी के हे भूख मत मचल और दूसरा हे मेरे ईश जूही के फूल जैसे ईश्वर, इसमें अक्क महादेवी का परिचय इंद्रियों पर नियंत्रण सीख सकेंगे, निष्प्रिय भाव से ईश्वर के प्रति समर्पित हो सकेंगे। दो कालांश और पाठ्य पुस्तक सहायक सामग्री। शेखर जोशी का गलता लोहा सितंबर में पढ़ेंगे। इसमें समुदाय में व्याप्त जातिवादी मानसिकता की पहचान कर उसे शिक्षा, समानता, दोस्ती, भाईचारे व ईमानदारी जैसे सकारात्मक मानवीय गुणों से दूर कर सकने की कवायद कर सकेंगे। मेहनत के मूल्य को पहचानेंगे और उसे सम्मान देंगे। पाँच कालांश हैं पाठ्य पुस्तक सहायक सामग्री और बनास जन का शेखर जोशी विशेषांक और नवारुण प्रकाशन से प्रकाशित शेखर जोशी कथा समग्र यहाँ पर काम में ली जाएगी। सितंबर में मनु भंडारी की एकांकी रजनी पढ़ेंगे। वैसे पटकथा है तो इस पटकथा लेखन के विषय में जानेंगे, शिक्षा के व्यावसायीकरण व बाजारीकरण के विषय में जानेंगे और अन्याय का विरोध करना सीखेंगे। छह कालांश पाठ्य पुस्तक और यूट्यूब से रजनी के अंश दिखाए जा सकते हैं। आपका बंटी और महाभोज जो कि मनु भंडारी के चर्चित उपन्यास हैं वो संदर्भ पुस्तकों के रूप में काम में लेंगे। सितंबर में व्यावहारिक व्याकरण से अविकारी शब्द पढ़ेंगे। यहाँ व्याकरण की बारीकियों को समझ सकेंगे और अविकारी शब्दों और उसको भेदों से परिचित होंगे। दो कालांश व्यावहारिक व्याकरण सहायक पुस्तक। अक्टूबर में ही व्यावहारिक व्याकरण पढ़ेंगे। यहाँ पर शब्द विचार विभिन्न आधारों पर किए जाने वाले शब्द वर्गीकरण को समझ सकेंगे, शब्दों के प्रयोग व प्रभाव को समझेंगे। तीन कालांश हैं, व्यावहारिक व्याकरण और सहायक सामग्री है तथा व्यावहारिक व्याकरण और वृहद व्याकरण कोश इसमें संदर्भ पुस्तक के रूप में काम में ली जाएगी। अक्टूबर में व्यावहारिक व्याकरण, इसमें वाक्यांश के लिए एक शब्द पढ़ेंगे और वाक्यांश के लिए एकल शब्दों को जानकर अपना शब्दकोश बढ़ा सकेंगे। एकल शब्दों के प्रयोग से अपनी अभिव्यक्ति को प्रभावी बना सकेंगे। तीन कालांश व्यावहारिक व्याकरण और वृहद व्याकरण कोश।
अक्टूबर में ही व्यावहारिक व्याकरण में वाक्य विचार पढ़ेंगे। इसमें वाक्य विचार को समझ सकेंगे, वाक्यों के भेदों को समझकर अपनी अभिव्यक्ति को प्रभावी बना सकेंगे। तीन कालांश व्यवहारिक व्याकरण और बृहद व्याकरण कोश काम में ली जाएगी। अक्टूबर में रचनात्मक और व्यवहारिक लेखन के अंतर्गत हम कार्यालय पत्र पढ़ेंगे। इसमें कार्यालय पत्र व्यवहार को समझकर भविष्य में अपने काम में ले सकते हैं। चार कालांश हैं और व्यवहारिक व्याकरण और वृहद व्याकरण कोश काम में ली जाएगी। अक्टूबर में ही प्रिंट माध्यम के फीचर पढ़ेंगे। इसमें फीचर लेखन को समझकर लिखना सीख सकेंगे। तार्किक और तटस्थ विचाराभिव्यक्ति का कौशल विकसित होगा। अभिव्यक्ति और माध्यम नामक पुस्तक और चार कालांश। अक्टूबर और नवंबर में रचनात्मक और व्यवहारिक लेखन के अंतर्गत प्रतिवेदन और आलेख लिखना सीखेंगे। यहाँ प्रतिवेदन और आलेख की बारीकियों को समझकर लेखन का हुनर विकसित कर सकेंगे। चार कालांश व्यवहारिक व्याकरण और अभिव्यक्ति और माध्यम नामक पुस्तक काम में लेंगे। नवंबर में ही रचनात्मक और व्यवहारिक लेखन पर आधारित जनसंचार माध्यम पर आधारित प्रश्न पढ़ेंगे। इसमें जनसंचार के विभिन्न माध्यमों के विषय में जानेंगे, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया इत्यादि। पाँच कालांश हैं। पाठ्य पुस्तक, यूट्यूब, लेटर पैड, अखबार, रेडियो, टीवी, इंटरनेट से चलने वाले माध्यम काम में लिए जा सकते हैं। नवंबर में निबंध लेखन जो कि रचनात्मक और व्यवहारिक लेखन के अंतर्गत पढ़ा जाता है, इसमें तार्किक और तथ्यात्मक भावाभिव्यक्ति की विशेषज्ञता हासिल कर सकेंगे। पाँच कालांश हैं, व्यवहारिक व्याकरण और अभ्यास करवाया जा सकता है। दिसंबर में अपठित बोध पढ़ेंगे, तार्किकता विकसित होगी, इससे छह कालांश हैं, व्यवहारिक व्याकरण और अभ्यास। और जनवरी में हम अर्धवार्षिक परीक्षा हो जाएगी, उसके पश्चात फिर जनवरी में हम जामुन का पेड़ कृष्णचंद्र का पढ़ेंगे और इसमें सरकारी कार्यालयों के तौर तरीकों और पदानुक्रम को समझ सकेंगे, व्यवस्था और मानव के संवेदन शून्य और अमानवीय होने के विषय में जानेंगे, हास्य व्यंग्य के माध्यम से बात की गहराई को कहने और समझने की समझ विकसित कर सकेंगे। पाँच कालांश हैं और हरिशंकर परसाई के व्यंग्य लेख और निबंध हैं, वो संदर्भ पुस्तक के रूप में काम में लिए जा सकते हैं। जनवरी में ही जवाहरलाल नेहरू का एक लेख भारत माता, इसमें देश या भारत माता की अवधारणा को समझ सकेंगे, नेहरू के विचारों को जानेंगे। तीन कालांश हैं, पाठ्य पुस्तक और यूट्यूब चैनल काम में लेंगे तथा पिता के पत्र पुत्री के नाम और कौन है भारत माता जो कि पुरुषोत्तम अग्रवाल जी की है, ये संदर्भ पुस्तक के रूप में काम में ली जा सकती है। जनवरी में सबसे खतरनाक कविता पढ़ेंगे जो कि अवतार सिंह पास की लिखी हुई है। इसमें पास के व्यक्तित्व व कृतित्व को जानेंगे, सत्ता की निरंकुशता व क्रूरता को जान सकेंगे तथा भविष्य की बेहतरी के लिए अपने सपनों को पूरा करने की कवायद जारी रख सकेंगे, प्रतिकूल परिस्थितियों के लिए खुद को तैयार भी कर सकेंगे। चार कालांश हैं, पाठ्य पुस्तक और आईसीटी लैब तथा पास की कविताएँ नामक कविता संग्रह काम में लिया जाएगा। जनवरी में निर्मला पुतुल का आओ मिलकर बचाएँ नामक कविता पढ़ेंगे जो कि अंतिम भी है आरोह की। इसमें निर्मला पुतुल के विषय में जानेंगे, आदिवासी समाज और आदिवासियत की सही पहचान कर सकेंगे, प्रकृति के विनाश व दोहन से आदिवासी समाज के विस्थापन की हकीकत को समझ सकेंगे। तीन कालांश हैं, यूट्यूब चैनल और निर्मला पुतुल जी का फेसबुक पेज जो है उस पर लिखी हुई उनकी कविताएँ हमारी सहायक सामग्री हो सकती हैं। फरवरी में रचनात्मक और व्यवहारिक लेखन के अंतर्गत हम कार्यालय पत्रों को फिर से पढ़ेंगे। इसमें कार्यालय पत्र व्यवहार को समझकर भविष्य में अपने काम में लेंगे। चार कालांश हैं, वृहद व्याकरण कोश और व्यवहारिक व्याकरण।
फिर हम फरवरी में ही प्रिंट माध्यम के फीचर पढ़ेंगे, इसमें फीचर लेखन को समझकर लिखना सीख सकेंगे। तार्किक और तटस्थ विचार अभिव्यक्ति का कौशल विकसित होगा। चार कालांश, अभिव्यक्ति और माध्यम। फिर प्रतिवेदन और आलेख लिखना, तो इसमें प्रतिवेदन और आलेख की बारीकियों को समझकर लिखने का हुनर विकसित कर सकेंगे। अभिव्यक्ति और माध्यम तथा व्यवहारिक व्याकरण काम में लेंगे। फरवरी में ही निबंध लेखन के अंतर्गत हम तार्किक और तथ्यात्मक भावाभिव्यक्ति की योग्यता है जो है वह विकसित कर सकेंगे। तीन कालांश हैं, व्यवहारिक व्याकरण और अभ्यास करवाया जाएगा। मार्च में हम अपठित बोध पढ़ेंगे, जिससे तार्किकता विकसित होगी। छह कालांश हैं, व्यवहारिक व्याकरण और अभ्यास। तथा मार्च में हम वितान का अंतिम पाठ बेबी हालदार पढ़ेंगे, जो कि जमीन से जुड़े और सदा शोषण का शिकार होने वाले दलित दमित नारी जीवन के संघर्ष व उनकी जिजीविषा को जान सकेंगे। साहित्य के संकुचित व संकीर्ण दायरों को तोड़ सकेंगे। दस कालांश हैं, पाठ्य पुस्तक और शिव पूजन सहाय की आत्मकथा देहाती दुनिया यहाँ पर संदर्भ पुस्तक के रूप में काम में ली जा सकती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही है और हम हैं आपके साथी अभिनव सरवा। यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए आपका ढेर सारा धन्यवाद। नमस्ते, शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत। और ये हमारे मोबाइल नंबर। Thank you.